हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे minolast fx tablet की। minolast fx tablet के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल ज़रूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई Medicine की वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। minolast fx tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से एलर्जी जैसे लक्षणों में किया जाता है, जैसे कि बहुत ज़्यादा छींक आना या फिर नाक से बहुत ज़्यादा पानी आना। इसके अलावा इसके और भी कई बेहतरीन फ़ायदे हैं जिसमें ये यूज़ की जाती है, वो हम आगे इस वीडियो में जानेंगे और ये भी जानेंगे इसे यूज़ करने का सही तरीका। तो आप लोग बने रहिए इस वीडियो में। फ़िलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पर देख रहे होगे। minolast fx tablet, ये एक पत्ते में 10 Tablet होती हैं और इस एक पत्ते का जो प्राइस है वो है लगभग एक सौ उनसठ रुपये, यानी one hundred fifty nine rupees only. Company इसे बनाती है leeford health care private limited और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है मोंटेलुकास्ट टेन एम जी और फेक्सोफेनाडाइन वन ट्वेंटी एम जी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसे किन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हो वो लोग इसका सेवन ना करें, और या फिर, अ, जो महिला गर्भवती हो वो भी इस Tablet का इस्तेमाल अपनी मर्जी से ना करें। अगर ये दोनों जनी यूज़ करना चाहते हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, या फिर अगर डॉक्टर उन्हें देते हैं तो बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी दवा हम यूज़ करना चाहते हैं उसके Side effect हमें मालूम होने चाहिए, साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपको कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में देरी हो जाए, लेकिन मैं जवाब ज़रूर दूंगा। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं इससे होने वाले Benefits, यानी किस किस प्रॉब्लम में सबसे ज़्यादा इसे यूज़ किया जाता है। दोस्तों बहुत लोगों को नाक से पानी आता है, जो कि मेरे पास ऐसे बहुत से कमेंट आ चुके हैं कि सर हमारे नाक से पानी बहुत ज़्यादा आता है, कोई दवाई बता दीजिए। तो वो लोग अगर इस Tablet का इस्तेमाल करेंगे तो उनको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। जिन लोगों को नाक से पानी गिरता है उन्हें राइनाइटिस की प्रॉब्लम होती है और राइनाइटिस की प्रॉब्लम में ये बहुत अच्छा वर्क करता है। और अगर किसी को बहुत ज़्यादा छींक आती हो, काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा छींक आती है और लगातार छींक आती रहती है, तो हमेशा हमें भी ऐसे लोगों को फेस करना पड़ता है। जब उनको ये दिक्कत होती है तो हम ये दवा रिकमेंड करते हैं और ये दवा देने से उनकी छींक आनी बंद हो जाती है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस की नली में सूजन आ गई है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है सांस लेने में, तो अगर वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी ये बहुत अच्छा वर्क करता है। और अगर किसी को डस्ट एलर्जी है, धूल से एलर्जी है, तो अगर वो लोग इसका इस्तेमाल करें तो उन्हें भी काफ़ी आराम मिलेगा। किसी का गला बैठा हुआ हो, बहुत ज़्यादा वो परेशान हो, गले बैठने की वजह से सही से बोल ना पा रहे हो, तो वो लोग अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर किसी को गले से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, काफ़ी समय से फेस कर रहे हैं, तो उन लोगों को एजीथ्रोमाइसिन Tablet यूज़ करना चाहिए। एजीथ्रोमाइसिन सॉल्ट नेम है, मैं आपको ट्रेड नेम बताता हूँ। आप जे डी पाँच सौ Tablet या फिर एजीथ्राल पाँच सौ एम जी Tablet यूज़ कर सकते हो। ये दोनों वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएंगी, आप चाहो तो देख सकते हो। और दोस्तों, अगर किसी की आंख से बहुत ज़्यादा पानी आता हो तो आंखों के पानी को भी ये धीरे धीरे कंट्रोल कर लेता है। और जिन लोगों को सर्दी जुकाम वाली सिचुएशन बनी हुई हो तो उसमें भी ये बहुत अच्छा वर्क करता है। और जिन लोगों को ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम होती है तो ब्रोंकाइटिस में भी बहुत हद तक ये अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, इसमें ये सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, इसमें इसके Benefits देखे जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका। दोस्तों, इस Tablet का इस्तेमाल चौदह साल से ऊपर के लोगों में एक Tablet रात को सोने से पहले लेना होता है, पर डे एक ही Tablet लेना होता है। और अगर आप बच्चे को देना चाहते हो तो सात साल से चौदह साल के बच्चों में ये आधी Tablet के हिसाब से आप रात को सोने से पहले दे सकते हैं। इसी तरीके से आपको देना है। और कम से कम डोज इसका जो होता है वो होता है सात दिन का। सात दिन आप लगातार ये दवा ज़रूर यूज़ करें। इस तरीके से आपको इसे यूज़ करना होता है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों, Tablet लेने के बाद अगर आपको उल्टी समन या उल्टी होने लगे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको चक्कर आने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको सिर में तेज़ दर्द होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको दस्त लग जाए तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.